हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के उन महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम में 21 फरवरी को सेम टू सेम जो आज प्रश्न करवाएंगे फ्रेंड्स, यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आएंगे। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि आपको हिंदी के हम कम से कम 80 प्रश्न करवाए थे। 80 प्रश्न में से आपके 15 बहुविकल्पीय प्रश्न आपके सेम टू सेम फंसे थे। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार से हम महत्वपूर्ण गणित के बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे जो आपके पेपर में सेम टू सेम यही प्रश्न छपेंगे। तो फ्रेंड्स, सिर्फ आपसे इतना निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में 70 नंबर का पेपर है तो 70 में 70 गणित में आप पा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला सवाल है। देखिए, पहला सवाल है कि साइन पंद्रह अंश बटा के कास पचहत्तर अंश का मान है। देखिए फ्रेंड्स, इसको हम ट्रिक से भी बताएंगे, समझाएंगे कि आप ट्रिक से कैसे लगा सकते हैं। बहुविकल्पीय प्रश्न पूछेगा तो ट्रिक देखिए क्या है। अब देखिए यहाँ पे साइन, यहाँ पे कास है, तो इन दोनों कोणों का योग ज्ञात कीजिए। देखिए पाँच पाँच दस होगा, सात एक आठ एक नौ, यानी कि इन दोनों के योग यदि नब्बे अंश होगा तो इसका डायरेक्ट मान आपका एक होता है, तो इसका सही जवाब आपका होगा बी। देखिए फ्रेंड्स, ये तो ट्रिक था। अब देखिए इस सवाल को लगाना रहेगा तो आप कैसे लगा के हल करेंगे, देखिए यहाँ पे बताते हैं। आपका है कि साइन पंद्रह अंश, सभी प्रश्नों को फ्रेंड्स हम ट्रिक्स भी बताएंगे और हल करके भी बताएंगे कि आप ट्रिक्स कैसे हल कर सकते हैं या आपको पूरा हल करके सवाल लगाना है तो कैसे हल कर सकते हैं। तो देखिए इसको हल करते हैं, कास पचहत्तर अंश। अब देखिए फ्रेंड्स, इन दोनों में से किसी एक को चेंज कर लीजिए। अब यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, साइन पंद्रह अंश की जगह पर हम कितना लिख सकते हैं, नब्बे माइनस पचहत्तर कर देंगे। यदि नब्बे में से हम पचहत्तर घटाएंगे तो फिर आपको क्या हो जाएगा, पंद्रह अंश आ जाएगा। अपान कास पचहत्तर है तो कास पचहत्तर अंश रहने दीजिए। ठीक है, दोनों में से किसी एक ही को चेंज करना है। आपको फ्रेंड्स पता है कि साइन नब्बे माइनस थीटा को क्या लिख सकते हैं, कास थीटा, थीटा की जगह पचहत्तर है तो पचहत्तर लिखिए, अपान कास पचहत्तर। ठीक है, देखिए जब अंश और हर में बराबर होगा तो ये मान इससे कट जाएगा तो बचेगा एक, और यही मान आपका आंसर हो गया। देखिए फ्रेंड्स, ट्रिक से भी बता दिया आपको इस तरह, तो दोनों विधि में जो आपको अच्छा लगे उससे बहुविकल्पीय प्रश्नों को आप हल कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, इसको भी ट्रिक से बताएंगे और आपको दोनों विधि से बताएंगे। तो पहले ट्रिक देख लेते हैं, फिर इसके बाद आपको हल करके बताएंगे। देखिए फ्रेंड्स, एक ऊर्ध्वाधर खंभे की परछाई खंभे की ऊंचाई के बराबर है, सूर्य का उन्नयन कोण होगा। ये आपके सामने इसका ऑप्शन है। देखिए फ्रेंड्स, जब इस प्रकार से सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा कि खंभे की जब परछाई जो होगा खंभे की ऊंचाई के बराबर होगा तो उसका मान हमेशा थीटा के कितना आता है, पैंतालीस होता है। ये तो था ट्रिक। यदि आपका परछाई और उसकी खंभे की ऊंचाई दोनों बराबर होगा तो उसका सूर्य का उन्नयन कोण हमेशा 45 अंश आता है। तो इसका सही जवाब तो ए होगा। चलिए इस सवाल को हल करके आपको बताते हैं कि इस सवाल के आंसर कैसे आप हल करके लगाएंगे। देखिए आप खंभे की, देखिए ये आपका खंभा है और खंभा पे जब सूर्य इधर आएगा तो सूर्य का प्रकाश पड़ेगा इस पे तो आपका परछाई इधर बनेगा, ठीक। और यहाँ पे जितने खंभे की ऊंचाई है उतने आपकी क्या ये परछाई है, यानी कि आपका यच जो है यक्स के बराबर है। यहाँ पे इसका उन्नयन कोण का मतलब ये थीटा पूछ रहा है, तो आपका ऊंचाई पता है, आधार पता है, तो यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा आपका, टेन थीटा लगेगा। टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा के आधार होता है, लंब बटा के आधार होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे टेन थीटा लंब, लंब का मान कितना है, यच है, आधार कितना है, यक्स है, ठीक है। अब देखिए दोनों मान बराबर है तो यच बटा के यच कर सकते हैं, तो यच से यच कटेगा तो एक हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे टेन थीटा है, एक टेन के रूप में किसका मान होता है, तो आपको पता है टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है, तो टेन एक के जगह टेन पैंतालीस रख लेंगे, टेन से टेन हटेगा तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा, पैंतालीस अंश होगा। तो देखिए फ्रेंड्स दोनों विधि बता दिए, जिस विधि से आपको अच्छा लगे उस विधि से आप बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल कर सकते हैं। आपको ट्रिक भी बता दिए और इस तरह भी हल करके भी बता दी, जैसे समझ में आए वैसे आप हल कर लीजिएगा, ठीक है। इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा ए, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे देखिए अब सवाल क्या है कि एक वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर है, उसकी त्रिज्या होगी। यहाँ पे आपका त्रिज्या पूछा है फ्रेंड्स। अब देखिए अब वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला पता होना चाहिए। देखिए वृत्त का क्षेत्रफल बराबर फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. वृत्त का क्षेत्रफल कितना दिया है, एक सौ चौवन, एक सौ चौवन कर लीजिए। और पाई का मान कितना होता है, बाईस बटा के सात होता है, बाईस बटा के सात रख लीजिए। आर आपको पता करना है, यानी त्रिज्या पता करना है। अब देखिए इधर लिखिए एक सौ चौवन, इसको पक्षांतर करेंगे कितना होगा, सात बटा के बाईस आ जाएगा। यहाँ पे हो जाएगा आर स्क्वायर. अब देखिए इसको काटिए आप, कितना से कटेगा, ग्यारह दूना के बाईस, देखिए ग्यारह के ग्यारह ग्यारह चौवालीस, दो एक दो दो सात चौदह हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा सात गुणे सात हो जाएगा, आर स्क्वायर हो जाएगा। दोनों पक्षों को वर्गमूल लेंगे तो देखिए दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लीजिए। अब देखिए इसका कितना हो जाएगा, जब आर स्क्वायर है तो यहाँ पे सात का जोड़ा बना तो सात हो जाएगा, यहाँ पे आर हो जाएगा, तो आर का मान कितना आया आपका, सात सेंटीमीटर, यानी सेंटीमीटर में दिया तो सेंटीमीटर आता है, तो कितना आया आपका सात सेंटीमीटर, तो इसका सही जवाब होगा आपका बी, ठीक है। चलिए अगले सवाल को हल करके बताते हैं। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं आप।
कि समीकरण x square minus x minus एक बराबर जीरो का विविक्तिकर होगा। अब यहाँ विविक्तिकर को देखिए, विविक्तिकर को डी से दिखाते हैं। अब विविक्तकर ज्ञात करना है तो आप फ्रेंड्स देखिए ये लिखा है x square minus x minus एक बराबर जीरो। देखिए यहाँ पे यक्स स्क्वायर का गुणांक को हम कहते देखिए आप इससे तुलना कर लीजिए, A x square plus B x plus C equal to zero से तुलना कीजिएगा। यहाँ ए का मान आएगा एक, बी का मान आएगा माइनस एक और सी का मान आएगा माइनस एक। अब विविक्तकर डी बराबर, देखिए विविक्तिकर को डी से दिखाते हैं इसलिए डी बराबर क्या हो जाएगा, B square minus four A C होगा। अब यहाँ पे मान रखिए बी का मान कितना है माइनस एक, माइनस एक का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए के जब कितना है एक और सी के जब कितना है माइनस एक है, ठीक है। अब देखिए माइनस एक का स्क्वायर एक होगा, यहाँ माइनस माइनस का गुणा होगा प्लस चार का एक में करेंगे चार हो जाएगा, चार एक कितना हो जाएगा पाँच, तो आपका आंसर आया पाँच। चलिए इसमें देखते हैं कि पाँच कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब होगा आपका डी। इसी प्रकार सभी प्रश्नों को आपको हल करके अच्छे तरीके से समझाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं आप क्या है कि समीकरण चार एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस नौ इक्वल टू जीरो के मूल होंगे। देखिए फ्रेंड्स अभी समझाएं आपको, यहाँ पर क्या लिखा है चार एक्स स्क्वायर माइनस बारह x plus nine equal to क्या है जीरो। इसकी भी तुलना किससे करेंगे, A x square B x plus C बराबर जीरो से तुलना करेंगे दोनों का। देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक ए बराबर कितना हो जाएगा चार और बी बराबर होगा माइनस बारह और सी बराबर हो जाएगा आपका नौ, ठीक। अब देखिए आपको क्या करना है, जब भी मूल पूछेगा कि वास्तविक के समान है या असमान है, तो आपको इसका मूल ज्ञात करने के लिए आपको B square minus four A C ज्ञात करना पड़ेगा, ठीक है। देखिए बी का मान कितना है माइनस बारह, बारह का स्क्वायर हो जाएगा माइनस चार गुणे ए का मान कितना है चार और सी का मान कितना है नौ, ठीक है। बारह का स्क्वायर कितना होगा एक सौ चौवालीस, इसका गुणा कर लीजिए। देखिए चार चौको सोलह, सोलह नौ एक सौ चौवालीस, ठीक है, सोलह नौ एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस में से एक सौ चौवालीस जाएगा जीरो आएगा। देखिए फ्रेंड्स जब B square minus four A C का मान जीरो के बराबर आता है तो इसका जो मूल होता है वास्तविक होता है और समान होता है, मूल वास्तविक समान, ठीक है। तो इसमें से अब ऑप्शन देखते हैं कि मूल वास्तविक और समान कौन सा दिया है। देखिए आप ऑप्शन देखेंगे तो वास्तविक और बराबर, बराबर का मतलब होता है समान, तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा सी, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स देखिए वास्तविक और बराबर हो गया। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने छठवां नंबर का सवाल है कि दो संख्याओं का योग आठ और अंतर दो है तो संख्या है। देखिए फ्रेंड्स इसको आपको ट्रिक से भी बताएंगे कि इस ट्रिक से आप दो सेकंड में इस सवाल को कैसे हल कर सकते हैं। पहले इसको आपको हल करके पूरा सिखाते हैं कि ये सवाल किस प्रकार से आप हल किया जाता है। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल में देखिए पूछा है कि दो संख्याओं का योग आठ है और अंतर दो है तो संख्या है। यहाँ मान लीजिए दो संख्या, देखिए माना पहली संख्या पहली संख्या यक्स मान लीजिए और दूसरी संख्या मानिए आप वाई मान लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि दो संख्याओं का योग कितना है आठ, तो यानी कि ये पहली संख्या दूसरी संख्या इसका योग कितना है आपका आठ, इसको समीकरण नंबर एक मानिए। फिर कह रहा है कि उनका अंतर कितना है, तो यक्स माइनस वाई का अंतर है आपका दो, ये समीकरण नंबर दो हो गया। अब इसी को हल कीजिए। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, पूरा हल करके सिखाते हैं, इसलिए कभी ये बहुविकल्पी में भी दे देता है और कभी ये दो नंबर का सवाल भी दे देता है आपको, तो इसको पूरा हल करके सीख लीजिए आप। देखिए इसमें क्या करेंगे, यक्स यक्स को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दो यक्स, वाई वाई में से घटेगा तो जीरो हो जाएगा। देखिए आठ दो दस, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा दस बटा के दो आएगा आपका पाँच, यानी यक्स का मान आ गया पाँच, यानी यक्स बराबर पाँच है तो पहली संख्या कितना हुआ आपका पाँच हुआ। अब देखिए फ्रेंड्स इस यक्स का मान समीकरण एक या दो किसी में रख के आप हल कर सकते हैं। यहाँ पर लिखेंगे कि समी यक्स बराबर पाँच समीकरण एक में रखने पर, रखने पर। चलिए समीकरण एक क्या है, यक्स प्लस वाई बराबर आठ है, यक्स का मान पाँच रखना है, वाई बराबर आठ है, ठीक। देखिए अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ वाई बराबर कितना हो जाए आठ, पाँच को पक्षांतर कर लीजिए, जब पाँच को पक्षांतर करेंगे तो माइनस, तो वाई बराबर कितना होगा आठ में से पाँच गया तीन। देखिए आपकी जो पहली संख्या आया पाँच आया और दूसरी संख्या क्या आया तीन, यानी पाँच का आपका आंसर क्या हो जाएगा पाँच का तीन होगा, ठीक। चलिए ये आपके सामने इसका तो सही जवाब होगा बी। अब देखिए इसको ट्रिक से जैसे लगाना था कैसे लगाते हैं। अब देखिए ऑप्शन है, ऑप्शन के हिसाब से इसका आंसर कैसे निकालते हैं आप। कह दो संख्याओं का योग आठ है, तो देखिए इसमें सभी दो संख्या जोड़े, जैसे दो संख्या दिए छः दो आठ, सात एक आठ, पाँच तीन आठ, चार चार आठ। फिर कह रहा है उसका अंतर, तो इसमें से देखिए कि किसी दो संख्या जैसे छः में से दो घटा, छः में से दो घटाएंगे चार आएगा, तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकते, इसलिए अंतर दो यानी कि दो चार आया। सात में से एक घटाएंगे तो छः होगा, ये भी नहीं होगा। चार में से चार घटाएंगे तो जीरो हो जाएगा, ये भी आंसर नहीं होगा। देखिए पाँच में से तीन घटाएंगे तभी दो होगा। अब देखिए पाँच में तीन जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा योग, और पाँच में से तीन घटाएंगे तो दो। जब इस तरह से ये फॉलो करेगा तो वही आंसर आपका होगा। इसको ट्रिक से भी लगा सकते थे, आपको पूरा हल करके भी हम समझा दिए कि इस सवाल को कैसे पूरा हल किया जाता है, ठीक है। चलिए आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है, देखिए सातवां नंबर का कि निम्न निम्नलिखित में परिमेय संख्या है, यहाँ से आपको परिमेय संख्या बताना है। देखिए फ्रेंड्स दो दशमलव सात तीन दो चार एक छः डॉट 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 करड़ी में सेवन करड़ी में जीरो दशमलव नौ दो दशमलव सात तीन सात तीन सात तीन। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक कंसेप्ट बताते हैं। देखिए परिमेय संख्या का मतलब होता है कहीं ना कहीं ये जाके संख्या रिपीट होने लगता है या ये मतलब पूरा पूरा संख्या कट जाता है। देखिए दो दशमलव सात तीन सात तीन ये रिपीट हो रहा है ना, तो इसका मतलब परिमेय संख्या यही होगा। तो इसका सही जवाब तो आपको होगा सी। लेकिन इसके अलावा आप याद रखिएगा अपरिमेय संख्या, जैसे कड़ी में सात आ गया, कड़ी में तीन आ जाएगा, कड़ी में दो आएगा, तो ये सब अपरिमेय संख्या होता है। करड़ी में जीरो दशमलव नौ ये अपरिमेय है। दो दशमलव देखिए ये संख्या रिपीट नहीं हो रहा है, दो दशमलव सात तीन दो चार एक छः संख्या रिपीट नहीं हो रहा है। जब संख्या दशमलव के बाद रिपीट नहीं होता है तो वह भी एक अपरिमेय संख्या के अंतर्गत आता है। तो इस सवाल का आंसर आप जानते रहिए, बोर्ड के एग्जाम में जरूर पूछेगा, ठीक है। और जितने भी प्रश्न करवा रहे हैं ये आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी सवाल। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है कि किसी पूर्णांक यम के लिए प्रत्येक सम पूर्णांक, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सम पूर्णांक निम्नलिखित रूप का होता है। देखिए फ्रेंड्स, जैसे सम संख्या लिखेंगे, इसको कंसेप्ट से समझिए तभी सम संख्या लिखेंगे, ठीक है। तो क्या होता है सम संख्या, दो चार छः आठ डॉट डॉट डॉट। देखिए क्या है, दो का गुणांक है, दो के दो दूने चार, दो तीन छः, दो चौको आठ, ये दो का गुणांक है। तो इसमें दो का गुणांक देख लीजिए कहाँ पे, यम, ये टू एम है, m plus one, two m plus one, यहाँ पे इसका गुणांक क्या है, टू एम, देखिए टू एम है, ठीक है। इसका सही जवाब होगा आपका सी। अब यम के जगह कभी ऑप्शन में आपको पी दे देगा, इसके जगह क्यू दे देगा, तो इस कंसेप्ट को जानते रहिएगा, यही सवाल पूछता है बार बार एग्जाम में, ठीक है। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे दोनों कंसेप्ट एक जगह बता देते हैं। किसी पूर्णांक क्यू के लिए प्रत्येक विषम पूर्णांक, देखिए यहाँ पे विषम है, ठीक है, ऊपर वाले सवाल में बताएं आपको कि सम पूर्णांक रहेगा तो क्या, कैसे, कौन सा आंसर होगा, विषम पूर्णांक रहेगा तो क्या बताना है। तो विषम पूर्णांक के लिए देखिए अब विषम संख्या लिख के बताते हैं। देखिए विषम संख्या, विषम संख्या, जब विषम संख्या लिखेंगे तो एक तीन पाँच सात नौ। अब फ्रेंड्स देखिए किसी का गुणांक है नहीं, तो किसी का गुणांक नहीं, इसमें बस कितना का अंतर आ रहा है, देखिए दो का, इसमें दो का, इसमें दो का, सभी में दो का। तो इसका मतलब इसका ऑप्शन में जो रहेगा इसमें कितना का आ रहा है, दो का आ रहा है। यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे क्यू है, क्यू प्लस वन है, टू क्यू है, टू क्यू प्लस वन है। तो इसमें से इसका सही जवाब होगा तो डी होगा। क्यों होगा कि देखिए जैसे दो में हम एक ले रहे हैं तो एक करेंगे प्लस एक करेंगे, दो एक दो, दो एक तीन, तभी तीन होगा, ठीक है, तभी विषम संख्या आएगा। इसीलिए इसका सही जवाब क्या होगा आपका, डी होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं आप। देखिए दसवां नंबर का सवाल है कि बिंदु जीरो कामा पाँच और माइनस पाँच कामा जीरो के बीच की दूरी होगी। यहाँ पे दूरी पूछा है। देखिए फ्रेंड्स अब दूरी का फार्मूला क्या होता है, ये निर्देशांक ज्यामिति का है और दूरी का फार्मूला होता है, देखिए दूरी का फार्मूला क्या होता है, करड़ी में x one minus x two का होल स्क्वायर plus y one minus y two का होल स्क्वायर। ये फार्मूला होता है, इसी फार्मूला पर लगाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये यक्स वन है, ये वाई वन हो जाता है, ये यक्स टू होता है, ये वाई टू होता है। इसमें मान रख के हल कर लीजिए सिर्फ। देखिए यक्स वन का मान कितना है जीरो, यक्स टू का मान कितना है माइनस पाँच है, तो माइनस माइनस पाँच प्लस पाँच हो जाएगा, प्लस वाई वन का मान है पाँच, वाई टू का मान है जीरो, ठीक। अब देखिए यहाँ पे ये पाँच में जीरो जगह पाँच, यानी पाँच के स्क्वायर हो जाएगा, ये कितना होगा पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स, पाँच के स्क्वायर पच्चीस और पाँच के स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस पच्चीस कितना हो जाएगा पचास। और इसको कैसे लिख सकते हैं, तो पचास का क्या लिख सकते हैं आप, पाँच करोड़ी में दो लिख सकते हैं। अब ये पाँच करोड़ी में दो, इसका वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आएगा, पाँच करोड़ी में दो होगा। देखिए फ्रेंड्स, इसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे आप बता देते हैं आपको पूरा। देखिए दो से करें पच्चीस बार में, पाँच से फिर पाँच से एक बार। देखिए जिसका जोड़ा बन जाएगा बाहर निकल जाता है, जिसका जोड़ा नहीं बनेगा वो कड़ी के अंदर रहता है। इसका सही जवाब होगा पाँच करोड़ी में दो। इसका सही जवाब आपको कौन सा होगा, बी वाला इसका सही जवाब होगा। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे ग्यारह नंबर का, यदि बिंदु ए ए कामा दो और ओ का मान दिया है जीरो कामा जीरो और सी का दिया है ए कामा बी, तो संरेख है तो आपको इसमें संबंध ए और बी के बीच में संबंध पता करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये ऑप्शन है आपके सामने, इस सवाल को लगाते हैं। यहाँ आप कहा संरेख, देखिए संरेख का कंडीशन क्या होता है ये याद होना चाहिए, तभी सवाल लगा पाएंगे। आपका होता है यहाँ पे यक्स वन, यहाँ पे होता है y two minus y three plus x two y three minus y one होता है, प्लस, ठीक है, यहाँ पे होगा यक्स थ्री, यहाँ पे हो जाएगा y one minus y two, ये कंडीशन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे ये यक्स वन है, ये वाई वन है, ये यक्स टू है, ये वाई टू है, ये यक्स थ्री है, ये वाई थ्री है। अब इसको रख के हल कीजिए। अब देखिए संरेख जब कहा है तो बराबर जीरो के बराबर होता है, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स दिखाते हैं आपको, ठीक है। संरेख जीरो के बराबर, यक्स वन का मान कितना है एक है, तो एक रखेंगे कोष्ठ में, वाई टू का मान कितना है जीरो, वाई थ्री का मान कितना है बी, तो माइनस बी कर लेंगे, प्लस यक्स टू का मान कितना है आपका जीरो है, वाई थ्री का मान कितना होगा बी, वाई वन का मान कितना है दो, प्लस एक्स थ्री का मान कितना है, एक्स थ्री का देखेंगे तो ए है, वाई वन का मान कितना है फ्रेंड्स दो, माइनस वाई टू का मान कितना है जीरो, और बराबर किसके होगा, जब संरेख है तो जीरो के बराबर होता है। अब इसी को हल कीजिए, देखिए एक का गुणा करेंगे तो माइनस बी होगा, जब ये जीरो है तो इसका गुणा करेंगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, ये हट हट जाएगा पूरा। देखिए इसका करेंगे तो कितना होगा टू ए हो जाएगा, बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है।
अब बी को पक्षांतर कर लीजिए तो टू ए बराबर कितना हो जाएगा बी, तो इसका सही जवाब क्या होगा, टू ए बराबर बी। इसमें चलिए देखिए टू ए बराबर बी कहाँ पे है, तो यहाँ पे इसका सही जवाब होगा आपका सी, टू ए बराबर बी। ठीक है, इस प्रकार से सभी सवाल को आपको कंसेप्चुअल बताएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगा। चलिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए क्या है सवाल कि वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश upon one plus tan square पैंतालीस अंश बराबर क्वेश्चन मार्क। अब इसको हल करना है, देखिए कैसे हल करेंगे। पहले सवाल को लिखते हैं वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस, ठीक है, अपान वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश। चलिए इसको हल करते हैं पूरा। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको मान पता होना चाहिए, वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश का मान एक होता है, एक का स्क्वायर वन प्लस एक का स्क्वायर, देखिए एक, एक का स्क्वायर एक, एक एक वन प्लस एक का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक। ठीक है, देखिए एक में से एक जाएगा जीरो और एक एक कितना होगा दो, दो का भाग जीरो में देंगे कितना होगा जीरो। अब बताइए, ये देखिए आप तो जीरो आंसर अच्छा दिया है जीरो आंसर। चलिए इसमें ऑप्शन में देख लीजिए, जब इसका ऑप्शन देखेंगे तो फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब होगा आपका डी। ऑप्शन में जीरो दिया है और आपका हल किए तो कितना आया है जीरो। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका जीरो होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए तेरहवां नंबर का सवाल है कि जीरो जो थीटा का मान है ना, जीरो और नब्बे के बीच है, के लिए कास नब्बे माइनस थीटा का मान। तो फ्रेंड्स आपको सीधे डायरेक्ट पता होगा कि कास नब्बे माइनस थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका बी, कास नब्बे माइनस थीटा को लिखते हैं साइन थीटा। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला सवाल है कि त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल हो, होगा। ठीक है, त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल क्या होता है, तो डायरेक्ट फार्मूला याद रखिए फ्रेंड्स, त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है थीटा बटा के तीन सौ साठ और गुणे पाई आर स्क्वायर होता है। चलिए ये ऑप्शन में देखिए कहाँ पे है, तो थीटा बटा के तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर. ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, देखिए देखने में सब एक जैसा लग रहा है, लेकिन ध्यान से देखेंगे थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर, इसका सही जवाब आपका क्या होगा, बी होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है पंद्रहवां नंबर का कि दो गोले के आयतनों का अनुपात चौंसठ संबंध सत्ताईस है, तो उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। देखिए अब गोले का आयतन दिया है ना फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आयतन दिया है, तो गोले का आयतन को हम मान लें, देखिए गोले का आयतन, आयतन ठीक है, ये we one मान लेते हैं आयतन, ठीक है we one, और ये ये पहले गोले का है और दूसरे गोले का देखिए दूसरे गोले का आयतन क्या मान लेंगे, we to, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे we one बटा के we to क्या हो जाएगा। अब गोले का आयतन का फार्मूला पता होना चाहिए तभी सवाल लगा पाएंगे। तो गोले का आयतन का फार्मूला चार बटा के तीन पाई आर वन का क्यू कर लीजिए, ठीक है। पहले गोले को हो गया, दूसरे गोले का करेंगे तो चार बटा के तीन पाई are to का क्यू कर लीजिए। देखिए चार बटा के तीन से चार बटा तीन कटेगा, पाई से पाई कट जाएगा। और यहाँ आयतनों का अनुपात दिया है, कितना दिया है, चौंसठ बटा के सत्ताईस दिया है। यहाँ पे आर वन पे तीन घात, यहाँ पे are to पे तीन घात। यहाँ पे इसका घनमूल निकालेंगे, ठीक है। जब घनमूल निकालेंगे, देखिए घनमूल लेंगे दोनों पक्षों का, तो यहाँ पे तीन कर लीजिए, ठीक है, बराबर का चिन्ह यहाँ पे कर लीजिए, यहाँ पे घनमूल कर लीजिए। अब चौंसठ का घनमूल फ्रेंड्स आपको पता होगा कि चार होता है और सत्ताईस का घनमूल कितना होता है, तीन होता है। और ये आर वन बटा के are to का मान कितना हो जाएगा, चार बटा के तीन, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ सवाल में पूछा क्या है कि पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा है। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल को हम दिखाते हैं ए वन, ठीक है, ए वन दिखा लेते हैं, ए टू दिखा लेते हैं। अब गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला आपको पता होना चाहिए, तो क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है, आर वन ले लीजिए, फोर पाई are to का स्क्वायर होता है। यहाँ देखिए फोर से फोर कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर वन बटा के are to का मान दिया है कितना, चार बटा के तीन। यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। देखिए चार की स्क्वायर कितना होगा, सोलह, और तीन का स्क्वायर कितना होगा, नौ, ठीक है। लेकिन अनुपात में पूछा है, सवाल का आंसर किसमें पूछा, अनुपात में। तो ये आपका आया, आया है ए वन बटा के ए टू, ठीक। तो अनुपात में होगा ए वन अनुपात ए टू, सोलह अनुपात नौ। अब ऑप्शन में देख लीजिए सोलह अनुपात नौ दिया कहाँ पे है। जब ऑप्शन में फ्रेंड्स देखेंगे तो सोलह, देखिए नौ अनुपात सोलह भी दिया है, सोलह अनुपात नौ, तो आपका आंसर जो आया है सोलह अनुपात नौ आया है। तो इसमें सही जवाब लगाइए, ध्यान से लगाइएगा फ्रेंड्स, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा, डी होगा, ठीक है। प्रश्न का आंसर आप ऑप्शन को ध्यान से देकर लगाइएगा। नौ संबंध सोलह दिया है, नौ सोलह संबंध नौ दिया है, तो सोलह संबंध नौ वाला होगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिखाते हैं सवाल, ठीक है। जितने भी सवाल है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है, बस वीडियो का अंत तक देखिएगा आप। अब देखिए यहाँ पे दिया है कि यदि जीरो कामा आठ कामा पाँच कामा आठ कामा दो कामा सात आठ उनतीस आठ तीन आठ में बहुलक। अब बहुलक का मतलब होता है कि जो आपका ये आंकड़े दिए होते हैं उन आंकड़ों में कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आया है। तो फ्रेंड्स ध्यान से जब देखेंगे तो आठ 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 सबसे ज़्यादा बार कौन सी संख्या है, आठ आया है। तो इस प्रश्न का बहुलक क्या हो जाएगा, आठ होगा। तो इसका सही जवाब आपका आएगा सी।
चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, तीन प्लस दो करोड़ में पाँच क्या है। तो फ्रेंड्स देखिए ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि तीन प्लस दो करड़ी में पाँच क्या है। तो फ्रेंड्स देखिए आप याद रखिएगा, जैसे करड़ी में तीन दे देगा, करड़ी में दो देता है, या दो माइनस करड़ी में तीन दे देगा, ये सभी जो होते हैं अपरिमेय संख्या होते हैं। इसका सही जवाब आपका होगा बी, यानी तीन प्लस दो कड़ी में पाँच क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। जितना बताएं सभी को ध्यान में दीजिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि त्रिभुज एबीसी में कोण बी समकोण है, यदि ए बी बराबर तीन, बी सी बराबर चार, ए सी बराबर पाँच हो तो साइन ए का मान होगा। अब इसमें ऑप्शन यहाँ पे है। अब देखिए इस सवाल को जैसे आपको लगाना तो लगाएंगे कैसे, आप इस तरह एक समकोण त्रिभुज बना लीजिएगा, इसलिए समकोण कहा है तो समकोण त्रिभुज बना लीजिए इस तरह। यहाँ पे बी को क्या कहा है, समकोण कहा है, समकोण का मतलब होता है नब्बे अंश, यानी कि बी को यहाँ पे लीजिएगा, इसलिए कि नब्बे अंश का कोण यहीं बनेगा, ठीक है। इसके अलावा आप ए और सी को कहीं पे भी ले सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ए बी का मान दिया है तीन, बी सी का मान दिया है चार, ए सी का मान दिया है पाँच, और देखिए बन गया। अब देखिए फ्रेंड्स इसमें ए के हिसाब से, यानी इसके हिसाब से बताना, ए के हिसाब से, तो साइन ए पूछा है तो देखिए साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, चलिए यहाँ पे ना बता कि आपको यहाँ बताते हैं। साइन ए फार्मूला क्या होता है, लंब बटा के कर्ण होता है, लंब बटा के कर्ण। देखिए लंब क्या है आपका, इसके हिसाब से लंब चार है, कर्ण कितना है पाँच है, तो आपका आंसर क्या होगा चार बटा के पाँच। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि चार बटा के पाँच दिया कहाँ पे है, तो दिया है यहाँ पे सी, यानी चार बटा के पाँच इसका सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है कि समरूप त्रिभुजों की ऊंचाइयां क्रमशः तीन सेंटीमीटर तथा चार सेंटीमीटर उनके क्षेत्रफलों में अनुपात होगा। देखिए फ्रेंड्स जब क्षेत्रफलों में अनुपात पूछे और भुजा दिया हो ना त्रिभुज का, और त्रिभुज क्या हो समरूप हो, देखिए जब त्रिभुज क्या होता है समरूप हो और उसमें या ऊंचाई दे दे या भुजा दे दे और उसमें क्षेत्रफलों में अनुपात पूछता है ना, तो क्या करना है आपको, सिर्फ आपको बस क्या करना है कि जो भुजा देगा, देखिए तीन दिया है और अनुपात में पूछा तीन बटा के चार कर लीजिए अनुपात में, और जब क्षेत्रफल पूछे तो इसका स्क्वायर करके बस आंसर बता दीजिएगा। देखिए तितली के कितना होगा नौ और चार चौको सोलह, यानी अनुपात में देखेंगे तो नौ संबंध सोलह हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ये होगा। इस सवाल को ध्यान दीजिएगा, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज कर रहे हैं कि सवाल पूछेगा, और जितने भी प्रश्न करवा रहे हैं एक भी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में सभी प्रश्न पूछेंगे, एक भी प्रश्न आपके जो होंगे बाहर नहीं जाएंगे, सभी सेम टू सेम छपेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे बीसवां नंबर का है कि A x square plus B x plus C equal to zero के मूलों का योग होगा। अब यहाँ पे मूलों का योग पूछा है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे डायरेक्ट याद रखिएगा, मूलों का योग का फार्मूला होता है alpha plus beta equal to होता है माइनस बी बटा के ए, इसको डायरेक्ट याद रखिएगा। इसके अलावा आप याद रखिएगा अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है सी बटा के ए होता है, यानी कि मूलों का योग ये होगा और मूलों को गुणनफल पूछता है तो सी बटा के ए होता है। दोनों कंसेप्ट जानते रहिए आप। यहाँ पे मूलों का योग पूछा है, चलिए माइनस बी बटा के देखिए कहाँ पे, जब ऑप्शन में देखेंगे तो माइनस बी बटा के है, तो ये इसका सही जवाब होगा आपका डी। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे फ्रेंड्स आपके 20 महत्वपूर्ण गणित के इंपॉर्टेंट सवाल आप सभी को करवाएं। इस सवाल को आप जरूर देख लीजिएगा, आपके बोर्ड के एग्जाम में जो प्रश्न करवाएं सेम टू सेम छपेगा फ्रेंड्स। ठीक है, तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।